तो गाइस फाइनली यहाँ पर Redmi Note 9 की जो सीरीज है और Mi Note 10 की जो सीरीज है, इसको भी यहाँ पर डाल दिया गया है EOS की लिस्ट के अंदर, मतलब कि यहाँ पर एंड ऑफ अपडेट की लिस्ट के अंदर। तो फ्यूचर में आप लोगों को इन डिवाइस के अंदर अपडेट्स है वो नहीं मिलेंगे। वैसे तो आपको Redmi Note 9 series के अंदर चार डिवाइस है वो मिलते हैं, Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9s और Redmi Note 9 Pro Max। तो इनमें से आप लोगों को दो ऐसे डिवाइस है इनके अंदर फ्यूचर में अपडेट है वो नहीं मिलेंगे। सो कौन कौन से वो डिवाइस है इसकी रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूं। सो इस वीडियो को कंप्लीट देखना। वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं Redmi Note 9 series के बारे में, कौन कौन से ऐसे डिवाइस है उनके अंदर आप लोगों को फ्यूचर में जो अपडेट है वो नहीं मिलेंगे। सो ये आप लोगों को आर्टिकल का जो यहाँ पर टाइटल है वो देखने को मिलता है। और हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं मेन हमारी न्यूज़ के बारे में, फालतू की बात यहाँ पर रखते हैं साइड में। तो यहाँ पर साफ साफ मेंशन किया गया है कि Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9 Pro Max और Redmi Note 9s जो डिवाइस है ना, इनके अंदर आपको फ्यूचर में जो अपडेट्स है वो नहीं मिलेंगे। और MIUI 14 के जो अपडेट्स हैं वो तो आपको इन दोनों ही डिवाइस के अंदर मिल चुके हैं। सो फ्यूचर में जैसे एंड्रॉइड 14 का जो अपडेट है वो आएगा तो वो तो वैसे भी नहीं आने वाला है, क्योंकि एंड्रॉइड 13 का ही जो अपडेट है वो रिलीज नहीं किया गया है अभी तक भी Redmi Note 9 Pro और Pro Max device के बारे में, और ये अपडेट है वो आने भी नहीं वाला है। लेकिन MIUI के अपडेट से हम लोगों को थोड़ी बहुत उम्मीद रहती है कि ये जो अपडेट है वो देखने को मिलेंगे इन डिवाइस के अंदर। सो MIUI 15 का जो अपडेट है वो भी आपको नहीं मिलेगा इन तीनों ही डिवाइस के अंदर। अभी तो इसके अंदर आपको ओनली तीन डिवाइस है वो देखने को मिलते हैं, लेकिन फ्यूचर में जरूर से आप लोगों को Redmi Note 9 का जो डिवाइस है उसको भी इस लिस्ट के अंदर ऐड कर दिया जाएगा। तो हम लोग कह सकते हैं कंप्लीट Redmi Note 9 की जो सीरीज है इसके अंदर आप लोगों को ना ही तो कोई फ्यूचर में एंड्रॉइड के अपडेट मिलेंगे और ना ही आप लोगों को कोई यहाँ पर MIUI का अपडेट मिलेगा। और वैसे नॉर्मल जो सिक्योरिटी पैच लेवल के जो अपडेट है वो यहाँ पर रेगुलर आते रहेंगे और वो जो अपडेट्स है वो भी आपको इतने जल्दी नहीं मिलेंगे, जैसे कि 4 से 5 महीने के अंदर या फिर 6 से 7 महीने के अंदर एक बार अपडेट है वो रिलीज किया जाएगा। और इसको हम लोग कहते हैं क्वार्टरली जो अपडेट्स है वो यहाँ पर रिलीज किए जाएंगे। तो अगर फ्यूचर में इस अपडेट के रिगार्डिंग या फिर ये चारों ही डिवाइस के रिगार्डिंग कोई और इन्फॉर्मेशन है वो सामने निकल के आती है तो जरूर से मैं आपके साथ में इन्फॉर्मेशन है वो इसी Telegram चैनल के अंदर शेयर कर दूंगा। तो इसको आप लोगों को ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।